नमस्कार सैनिक भाइयों। सैनिक भाइयों, माफ कर देना आज मुझको, और सच में आज मैं वो खबर आपको देने वाला हूं जिसको लेकर के आपको बहुत दुख हो जाएगा। और हकीकत जाननी है तो भाई कहते हैं ना कि सच कड़वा होता है, दवाई कड़वी होती है तभी असर करती है, वही चीज इस वीडियो में है। सच ये है कि Equal MSP 15,500, आज 13 तारीख है ना, सबको इंतजार रहा होगा कोर्ट का, चाहे वो एक्स सर्विसमैन है और चाहे वो वर्किंग सोल्जर है, सबको इंतजार है हमारे जवान जैसे को कि हमारी Equal MSP 15,500 का आज कोर्ट में जो केस है क्या रहा होगा। मैंने लिखा आज, मैंने साफ लिखा है Equal MSP 15,500 नहीं मिलेगी, इसलिए सच जान लो। बुरा लगा होगा क्योंकि आज मैंने ये लिख दिया कि नहीं मिलेगी। क्यों लिखा है मैंने ये? लगातार पीछे तक, अभी से पहले जितनी भी मैंने इस चीज को लेकर के वीडियो बनाई उसमें सबको पता था, हमने दिखाया कि क्या नाम है अगली तारीख पे ये हो गया, ये होगा, ये होगा, उम्मीद है, ये है, वो है। अरे कब तक, कब तक? आज जब ये लोग वॉइस ऑफ एक्स सर्विसमैन के लोग वहां पहुंचे, अपने तमाम इन्होंने सब कुछ अपने कागज तैयार कर रखे हैं, सभी प्रूफ तैयार कर रखे हैं, सारे डॉक्यूमेंट तैयार कर रखे हैं। अरे उसके बावजूद भी बार बार कभी कोर्ट चेंज, कभी जज चेंज, क्यों भाई, क्यों? और मैं बता देता हूं, अब आप कहोगे ये बातें तो पीछे भी बताई थी, नया क्या है? नया ये है कि नहीं मिलेगी एमएसपी। क्यों बोल रहा हूं ये बता देता हूं आपको। अगर सरकार की मंशा होती, सरकार की अगर ये मंशा होती कि हां हमारे जवान जेसीओ भाई के साथ नाइंसाफी हो रही है, उनके साथ भेदभाव हो रहा है, उनका हक मारा जा रहा है कि जो उनको 15,500 के हिसाब से मिलनी चाहिए एमएसपी, या जो अधिकारियों को जो मिल रही है वही हमारे जवान जेसीओ को मिलना चाहिए सम्मान, तो पक्की बात है, शायद नहीं पक्की बात, तो सरकार अपने वकील इनके खिलाफ जवान जेसीओ जो, जो वॉइस ऑफ एक्स सर्विसमैन ने अपना जो केस डाला है, तो सरकार कभी अपने वकील ना लगाती। दूसरी बात, ना ही कोर्ट तक पहुंचने की नौबत आती, ना ही किसी भी संस्था को कोर्ट तक पहुंचने की नौबत आती कि भाई हमें हमारा सम्मान दो, सैन्य सम्मान भत्ता 15,500 के हिसाब से। और तो और जब सरकार अब अपने वकील छोड़ चुकी है इनके अगेंस्ट कि क्या नाम है वो अपनी दलील रखेंगे, ये अपनी दलील रखेंगे, तो आपको लगता है कि सरकार देना चाहती है 15,500 के हिसाब से हमारे जवान जैसे उसका सम्मान करना चाहती है? कभी भी नहीं, कभी भी नहीं। इसीलिए मैंने लिखा कि नहीं मिलेगी एमएसपी 15,500।
आज जानते ना क्या हुआ? आज फिर एक नई तारीख मिली, सत्ताईस तारीख। तेरह तारीख को पहले था इंतजार तेरह को होगा, तेरह के बाद अब मिल गई सत्ताईस को, और सत्ताईस को भी डैम श्योर कह रहा हूं फैसला नहीं आएगा। बुरा लग रहा होगा, फिर कह रहा हूं क्योंकि मैं साफ बोल रहा हूं ना, नहीं आएगा, लेकिन बुरा लग रहा होगा, लगे भाई क्या करूंगा, सच यही है। मैं जबरदस्ती टाइटल कुछ और बनाऊं, जबरदस्ती वीडियो दिखाने के लिए थंबनेल कुछ और बनाऊं तो वो गलत है। इससे बढ़िया क्लियर कहो, मुझे 99.99% कह रहा हूं डैम श्योर कि 27 तारीख जो अगली तारीख है उसको भी फैसला नहीं आएगा, और सुनवाई हो जाए तो बड़ी गनीमत की बात है। कभी जज चेंज, कभी बेंच चेंज, कभी कोर्ट चेंज, कभी फलाना चेंज, ढिकाना चेंज, क्या लगा के रखा है यार। और कोई आतंकवादी के लिए, हैं, देशद्रोही के लिए रात को अदालतें खुल जाती हैं, और हमारे देश के जवानों के लिए, सैनिकों के लिए, जवान जेसीओ के लिए, उनके सम्मान के लिए, उनके अधिकार के लिए वो कुछ भी नहीं है। वही अदालत चेंज हो जाती है, जज साहब चेंज हो जाते हैं, नई बेंच बैठ जाती है, फिर उनको समझाओ पूरी बातें, फिर वो समझेंगे, फिर वो डेट पे डेट देंगे, मतलब यही सिलसिला चलता रहेगा। कब होगा फैसला? कभी नहीं होगा फैसला, क्योंकि सरकार खुद नहीं चाहती है।